दोस्तों पॉल्टे ट्यूब यूटूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है दोस्तों आज के इस वीडियो में हम गिनी फाउल फार्मिंग के बारे में बात करने वाले हैं गिनी फाउल का भोजन क्या है? गिनी फाउल फार्मिंग हमें क्यों करना चाहिए? ये कितने अंडे देती है? इसमें क्या विशेस्ताइं होती है? जिससे की छोटे किसानों को फाइदा होगा? और अगर 2024-25 में हम गिनी मुर्गी पालन करते हैं तो कैसे कम से कम लागतने हम इसकी शुरुवात कर सकते हैं? तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम इतनी धेत सारी जानकारी आपको देने वाले हैं तो अगर आप ये वीडियो पूरा देख लेते हैं तो आपको गिनी फाउल यानि जिसे की चकोर भी कहा जाता है और कुछ लोग इसे तीतर भी कहते हैं और कहीं पे इसे चीनी मुर् ना पड़े तो दोस्तों सबसे पहले हम जान लेते हैं गिनी मुर्गी पालन के बारे में दोस्तों गिनी मुर्गी को चीनी मुर्गी भी कहा जाता है जिसकी वज़े से कुछ लोगों को लगता है ये चाइना से आया हुआ पोल्टी बड़ है लेकिन ऐसा विल्कुल भी नह उन सब में गिनी फॉल एक ऐसा पॉल्ट्री बढ़ है जिसको की कम से कम लगत में किसान पाल सकते हैं उसका सबसे बड़ा कारण यह है कि इसके आसपस जो भी खाने लायक वस्तुई होती हैं जैसे कि अगर इसको घास मिल गई घास में जो कीड़े मकोड़े होते हैं जो की फस पाइसे हुई सबजियां आप इसे दे दीजे और कुछ भी नहीं है तो आप इसे सुबा के टाइम तीन गंटे लेके चले जाएए खेत में या जंगल में और साम के टाइम तीन घंटे लेके चले जाएए आपको इसको कुछ भी देने की ज़रूत नहीं है सिर्फ 15 दिनों तक जिस तरह से आप पोल्ट्री बड को प्री स्टार्टर देते हैं उसी तरह से आपको इसको 15 दिन प्री स्टार्टर देना पड़ेगा क्योंकि इसके बचे जब छोटी होते हैं तो सिकार करने में या बाहर दाना चुगने में सक्षम नहीं होते हैं और चुग भी लेते ह तो इनका पाचन तंत्र उतना मजबूत नहीं होता है कि वो इन सब चीजों को पचा पाए और अगर आप इसका पालन फ्री रेंज में करते हैं तो आप यकीन मानिए 70-75% या कुछ लोग तो इसको 90% फ्री रेंज में ही चारा चुगा के जैसा कि आपको सामने दिखाई दे रहा है इस तरह से इसका पालन करते हैं दोस्तों इसकी विशेष्टाओं के अगर बात करें तो सबसे बड़ी इसकी विशेष्टा जो है वह है कि इसमें किसी भी प्रकार का रोग नहीं लगता चाहे सरदी का मौसम हो चाहे बरसात का मौसम हो या गर्मी का मौसम हो किसी भी मौसम में इसमें नाम मात्ती बीमारी लगती है एक और अगर आप देशी मुर्गी पालन करते हैं या ब्रॉयला मुर्गी पालन करते हैं तो इसके वैक्सिनेशन आदि पे आपको अच्छे खासे खर्च करने पड़ते हैं वहीं अगर गिन्नी मुर्गी की बात करें तो इसके vaccination के उपर या इसके medicine के उपर आपको एक रुपए का खर्च नहीं करना पड़ता एक तो आप इसका free में पादन कर रहे हैं बिना feed किला है उपर से vaccination का भी आपको नहीं देना है और यहां तक कि इसके लिए ना तो आपको लिटर बिशाना है ना इसके लिए proper poultry जैसा होता है कि drinker लगा हो, feeder लगा हो यह उसमें पानी पियेगा और feeder में खाना खायेगा यह सब खर्च आपको इसमें नहीं करने पड़ेंगे और साइध इसी वज़ा से दुनिया में जितनी भी तरह की मुर्गियां पाली जाती है गिन्नी फावल को पालना उन सब में सबसे सस्ता माना गया है दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि मैं प्रियागराज से हूँ और प्रियागराज में ऐसे पचासों किसान हैं जो कि गिन्नी पूर्गी पालन पर निर्भर करते हैं और जहां पे यह इसका पालन करते हैं वो घास फूस और जोपड़ी से बना हुआ एक छोटा सा पॉल्टिफार्म होता है जैसा कि आपने अगर हमारा वीडियो रेगुलर देखते हैं तो कई वीडियो में मैंने आपको दिखाया है कि उसके अंदर नाम मातर का एक आद बल्ब कभी होता है कभी वो भी नहीं होता और कुछ लोग तो जो छपपर घास फूसका होता है उसके अंदर भी इसका पालन करते हैं तो आप मान के चल सकते हैं कि जो इसका आप पोल्ट्री शेड बनाएंगे वो आपको सिर्फ इस हिसाब से बनाना है कि ये बाहरी जनवर इसके उपर हमला ना करें वैसे आपकी जनकरी के लिए बता दें अगर ये किसी अंजान जनवर या इसके फार्म के आसपास कोई अंजान ब्यक्ति दिख गया तो ये इतनी जोर सोर से आवाज करते हैं कि 100-200 मीटर तक इसकी आवाज जाती है और जो इसका मालिक होता है वो सतरक हो जाता है तो इस तरह से इसको फार्म का प्रहरी भी बोला जाता है आपको बता दें कि कुछ लोग जिनके बड़े-बड़े फार्माउस होते हैं उनके फार्माउस पे 2-4-6 जोड़े किनी मुर्गी वो लोग जरूर रखते हैं उससे उनको 2-3 फायदे होते हैं एक तो फार्म के अंदर कहीं भी सांप, सांप का पच्चा बिच्छू आदि कोई जहरीला जियुजन्तू अगर आ जाता है तो मालिक को पता भी नहीं चलता ये उन्हें सफा चट कर जाता है और ये खा जाता है इसके अलावा जिन फार्म हाउस में मांगे मांगे फरनीचर होते हैं तो वहाँ पे दीमक की समस्या होती है तो वहाँ पे अगर 2-4-6 गिने मुर्गी पालन होता है तो ये लोग क्या करते हैं कि दीमक को ये इनका दीमक प्री भोजन है ये उसको सफा चट कर जाती है तो दीमक से आपके फरनीचर का ये पूरी तरह से सुरच्छा भी करती है और अगर आप इनको खेतों के आसपास ले जाते हैं कुछ फसलें ऐसी होती हैं जिनमें की टिड़े वगेरे बहुत ज़्यादा नुक्सान पहुचा देते हैं तो अगर आपके पास 10-20 गिन्य मुर्गिया हैं तो उन टिड़ों को ये जो भी कीड़े मकोडे आपके फसलों को नुक्सान पहुचाते हैं ये चुन-चुन के खा लेती हैं इससे आपके फसल की सुरक्षा होती है दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि गिन्य मुर्गियां अप्रैल से अक्टूबर के मद्ध में अंडे देती हैं और एक साल में ये 90-110 अंडे तक देती हैं और इनके वजन की अगर बात करें तो 11-12 हक्तों में इनका वजन 1 kg से लेके 1200 ग्राम तक आराम से हो जाता है दोस्तों गिन्य मुर्गियां के अंडों की मार्केट में अच्छी खासी डिमांड होती है और कम से कम इसका अंडा 10 रुपए में सर्दियों के टाइम की बात कर रहा हूं है और जादा से यादा आपको 18-20 रुपए में अगर आप किसी बड़े सहर के आसपास हैं तो इसका दाम मिल जाएगा इसके मांस की अगर बात करें तो इसका मांस बहुती स्वादिश्ट होता है और उसमें अमीनो एसिट की बहुत अच्छी मात्रा होती है फाइट जिरो होने के करण बाजार में इसके मांस की बहुत अच्छी डिमांड है दोस्तों गिन्नी मुर्गी का एक दिन का चुजा आपको किसी भी हेचरी पे 55-60 रुपए के बीच में मिल जाता है और अगर आप इसके अंडे लेके किसी हेचरी मशीन में लगवाते हैं तो 35-40 रुपए के बीच में आपको इसका एक दिन का चुजा पड़ेगा दोस्तों अभी के समय में मुर्गी पालन करना बहुत ही महँगा ब्योसाय हो गया है क्योंकि फीड के बढ़ते दाम की वज़ा से मुर्गी पालन में प्रॉफिट का रेशियो बहुत ही कम होता जा रहा है तो ऐसे में अगर आप गिन्नी मुर्गी पालन करते हैं तो बहुत ही कम लागत लगा के आप गिन्नी मुर्गी से बहुत अच्छा मुनाफ़ा कमा सकते हैं तो दोस्तों ये थी गिन्य मुर्गी की पूरी जनकारी और अगर आपको ये जनना है कि अगर आप गिन्य मुर्गी पालन करते हैं तो आपको प्रॉफिट कितना मिलता है 500 गिन्य मुर्गी पालन में टोटल खर्च कितना आता है इसको तयार होने के बाद परके जी इसका दाम कितना मिलता है तो आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और जिन भाईयों ने हमारे इस यूटूब चैनल को सब्स्राइब नहीं किया है अगर आप लोग सब्स्राइब करते हैं तो आने वाले वीडियो में भी आपको मैं गिन्नी मुर्गी की पूरी जनकरी दोंगा और ना सिर्फ गिन्नी मुर्गे की देशी मुर्गी पालन सुनाली मुर्गी पालन की वीडियो भी आपको इस चैनल के माध्यम से लगातार दिखने को मिलते रहेंगे तो मिलेंगे एकली वीडियो में धन्यवाद